गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स मैं रचना शर्मा आपका अपने YouTube channel Sharma study house में स्वागत करती हूँ। बेटा, आज जो हम worksheet सोल्व करने वाले हैं, वो छठी, सातवीं, आठवीं तीनों के लिए worksheet है, जो हमारी डेली कॉमन worksheet आती है, वो worksheet है। और ये आज जो हम worksheet सोल्व करने वाले हैं, worksheet नंबर एट्टी है, यानी कि worksheet अस्सी हम सोल्व करेंगे आज। और आज छः तारीख, छः दिसंबर की worksheet हम सोल्व करने वाले हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा शिक्षक का नाम यानी कि अपनी क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। बच्चों, आज जो हम worksheet सोल्व करने वाले हैं, ये हमारी आज का टॉपिक है प्रदूषण। बच्चों, आपको सबको पता है प्रदूषण कितना फैल रहा है दिल्ली में। दिल्ली में ही नहीं, बाहर दिल्ली दिल्ली के बाहर भी, पूरे देश में, पूरे संसार में, सभी देशों में प्रदूषण बुरी तरह से फैल रहा है। किस और इस प्रदूषण को करने वाले हम ही लोग हैं, हम जैसे लोग ही प्रदूषण को बढ़ाते हैं। तो पहले हम प्रदूषण के बारे में जानेंगे और फिर हम ये देखेंगे कि हम कैसे इसे कम कर सकते हैं। अगर हम अपने अपने लेवल पर प्रयास करें, सारे सब मिलकर अपने अपने लेवल प्रयास करें तो प्रदूषण ज़रूर कम होगा बच्चों। तो पढ़ना शुरू करते हैं। पर्यावरण में हानिकारक पदार्थों का मिल जाना प्रदूषण कहलाता है। देखिए, पर्यावरण आपने पढ़ा था, पर्यावरण जो हमारे आसपास की हवा है जो इतनी गंदी हो जाती है कि इसमें प्रदूषक मिल जाते हैं, जो इसमें ऐसे तत्व मिल जाते हैं जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं, तो तब बोलते हैं कि प्रदूषण हो गया। चाहे वो हवा में हो, चाहे वो पानी में हो, चाहे वो मिट्टी में हो, ठीक है, चाहे वो किसी भी चीज़ में कुछ ऐसी चीज़ मिल जाए जो हमें नुकसान पहुंचाए तो उसको प्रदूषण बोलते हैं। यह भूमि, जल तथा वायु को गंदा करता है। देखिए, प्रदूषण क्या करता है? भूमि को गंदा करता है, जल को गंदा करता है और वायु को गंदा करता है। आपने कभी ऐसा महसूस किया होगा कि कोई घर में आलू आपकी किचन में सड़ गया है या घर में कोई चूहा मर गया तो कितनी गंदी बदबू आती है, सांस लेना कितना मुश्किल हो जाता है, तो उस समय हमारी वायु प्रदूषित हो जाती है। तो ऐसे ही अब पूरी अगर ऐसी ही हवा में हमें सांस लेना पड़ेगा, सोचिए क्या हाल होगा, हम कैसे सांस ले पाएंगे, तो क्या होगा, उससे बीमारियां ही बढ़ेंगी। आगे बढ़ते हैं। देखिए, यह भूमि, जल तथा वायु को गंदा करता है जो प्रदूषण है, और उन्हें उपयोग के लिए असुरक्षित या अनुपयुक्त बनाता है। यानी कि वो उन चीज़ों का ऐसा कर देता है कि हम उन्हें यूज़ ना कर पाएँ। जो प्रदूषण है, हवा, भूमि और ये जो जल, इनको ऐसा कर देता है कि हम इन्हें उपयोग ना कर पाएँ, अनुपयुक्त बना देता है। प्रदूषण हमारे स्वास्थ्य और पर्यावरण पर बुरा प्रभाव डालता है। हमें पता है कि प्रदूषण जो है ये हमारे शरीर पर और पर्यावरण दोनों पर ही बुरा असर डालता है। पर्यावरण को प्रदूषित कर देता है और हमारे स्वास्थ्य को बीमार कर देता है, हम बीमार हो जाते हैं। मानव द्वारा की गई गतिविधियों पर गतिविधियां हमारे पर्यावरण को प्रदूषित करती हैं। देखिए, हम इंसानों द्वारा ही कुछ ऐसे कार्य किए जाते हैं जिससे पर्यावरण प्रदूषित होता है। उदाहरण के लिए वाहनों और कारखानों से निकले वाले निकलने वाले धुएँ के कारण वायु प्रदूषण होता है। आपको पता है जो इतना धुआँ निकलता है, मोटरसाइकिल, गाड़ी, जो भी बाइक, इन सबसे धुआँ निकलता है और जो कारखानों से धुआँ निकलता है उससे वायु प्रदूषण होता है। प्रदूषण के मुख्य चार प्रकार होते हैं। आप सबको मालूम होगा कि प्रदूषण के चार प्रकार होते हैं। वायु प्रदूषण जो हवा जो हवा को गंदा करता है, जल प्रदूषण जो पानी को गंदा करता है, भूमि प्रदूषण जो मिट्टी को प्रदूषित करता है, और ध्वनि प्रदूषण जो आवाज़ से होता है। जब आवाज़ इतनी हो जाए कि आपसे सुनी ना जाए और आपके स्वास्थ्य पर वो गलत प्रभाव डालना शुरू कर दे, उसे बोलते हैं ध्वनि प्रदूषण। अब देखिए नीचे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आपको समझ आएगा होगा कि चार तरह के प्रदूषण हैं जो हमारे शरीर पर साथ ही साथ पर्यावरण पर भी बुरा असर डालते हैं। प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। निम्न चित्रों में दिखाए गए प्रदूषण के प्रकार को पहचान करो और लिखो। देखिए इसमें क्या हो रहा है, कारखानों से धुआँ निकल रहा है, आपने देख रहे हो आप ये, तो ये क्या हो रही है, इससे क्या प्रदूषित हो रहा है, इससे हो रही है हमारी वायु प्रदूषित, तो इसे लिखेंगे वायु प्रदूषण। ये देखिए ये इस इंसान से सुनी नहीं जा रही है, ये ये जो आवाज़ हो रही है, माइकों से आवाज़ आ रही है, ट्रेन की आवाज़, इतनी आवाज़ है सुनी नहीं जा रही है, तो इसको बोलते हैं हम ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि तब तक अच्छी लगती है जब तक वो हमारे सुनने योग्य हो, अगर वो ज़्यादा तेज़ हो जाए तो वो सुनी नहीं जाती, वो हमारे शरीर पर गलत प्रभाव डालती है। देखिए इसमें देखिए नालों का पानी, नाले की नाले की गंदगी पानी में जाके मिल रही है, तो ये पानी प्रदूषित हो रहा है, तो इसे बोलते हैं जल प्रदूषित, जल प्रदूषण। और फोर्थ में देखिए जो कचरा है वो मिट्टी में डाला जा रहा है, इससे हो रहा है भूमि प्रदूषण या मृदा प्रदूषण। मृदा बोलते हैं मिट्टी को। तो इन चारों के हम नाम लिख लेते हैं बच्चे, नीचे देखेंगे, देखिए क्या क्या है। वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण और मृदा प्रदूषण। हमने अभी देखा चारों के नाम हमें यहाँ से लिख लेने हैं। अगला प्रश्न है, अपने परिवार के सदस्यों के साथ दिल्ली में वायु प्रदूषण के कारणों पर चर्चा करें और इसे कम करने के कुछ तरीके खोजें। देखिए आपको क्या लिखना है, दिल्ली में वायु प्रदूषण क्यों हो रहा है और इसे कैसे कम किया जा सकता है, आपको ये लिखना है। देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे उत्तर दो में, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की आबो हवा, यानी कि यहाँ की जो हवा है वो लगातार ख़राब होती जा रही है। दिल्ली में वायु प्रदूषण पर लगाम लगाने के लिए पड़ोसी राज्यों में पराली जलाने पर पाबंदी से लेकर दिवाली पर पटाखे जलाने तक लोग रोक लगा दी गई है। आपको पता है जो हरियाणा और पंजाब में जो पराली जलती थी, जो धान होती है उसके बाद जो बचता है, स्टक बचते हैं उसके, उसे जलाने पर पाबंदी लगा दी। और आपने देखा भी होगा दिवाली जब मनाई जाती है तो आजकल पटाखे जलाने पर पाबंदी लगा दी गई, क्योंकि इससे क्या होता है, वायु प्रदूषित होती है। लेकिन फिर भी वायु प्रदूषण पर लगाम नहीं लग रही है। फिर भी मतलब उस लेवल तक कम नहीं हुआ जितना प्रदूषण कम होना चाहिए। दिल्ली में छोटी बड़ी हज़ारों औद्योगिक इकाइयाँ हैं जिनमें बड़ी संख्या में कोयला इस्तेमाल होता है। बदरपुर, देखिए बहुत सारी ऐसी छोटे छोटे कारखाने हैं जिनमें कोयले कोयला होता है और कोयले से धुआँ निकलता है, उससे भी वायु प्रदूषण होता है। बदरपुर थावर जैसे plant, Badarpur thermal power plant जैसे प्लांट हैं यहाँ पर। दिल्ली में ढाबे हो या बड़े फाइव स्टार होटल, हर जगह तंदूरी खाना बनाने को बनाने को लेकर कोई सवाल नहीं किया जाता। आपको पता तंदूरी खाना बनता है, चूल्हे पर बनता है, उसका धुआँ जो वो बड़ी सी उस पर बनता है, आपको पता चूल्हा सा बड़ा सा चूल्हा होता है, तंदूर होता है वो, तो उसमें जो धुआँ निकलता है उससे भी वायु प्रदूषण होता है। लाखों दो पहियों और चार पहिया वाहन है जिसे हर दिन के नई कारों सड़कों, सड़कें आ रही हैं, आपको पता सड़कों पर आ रही हैं, नई नई कारें, नई नई गाड़ियाँ सड़कों पर आ रही हैं। अब बड़ा सवाल ये है कि इन पर लगाम लगाने में सरकार की कोई रुचि है या फिर व्यवहारिक तौर पर इन सबको दिल्ली से हटाना संभव है। देखिए, कोई भी ऐसा नहीं है कि हम इन्हें बिल्कुल पूरी तरह से दिल्ली से हटा सकते हैं। इसके लिए हम ये कर सकते हैं कि हम उतना ही वाहन का प्रयोग करें जितनी ज़रूरत हो और अपने वाहनों का पोल्यूशन करा के रखें। जो पोल्यूशन होता है, जब आपको पता है, जब आप अपने घर में पूछेंगे कि गाड़ियों का पोल्यूशन होता है, उससे जो हमारी गाड़ियों की जो हमारे मोटरसाइकिल, गाड़ी, ये जो भी है हमारे पास, जो भी वाहन है, उसका पोल्यूशन करा लेते हैं तो उसमें जो एक्स्ट्रा जो धुआँ निकलता है उसका सॉल्यूशन होता है। तो हमें ये करना चाहिए, ज़्यादा इधर उधर ज़्यादा सड़े गले सामानों को इधर उधर नहीं फेंकना चाहिए। ठीक है, तो बच्चे इस तरह से हम दिल्ली के पोल्यूशन को देखेंगे। तो बच्चों, आपको आज की worksheet समझ आई होगी और I hope आपने इसे एंजॉय भी किया होगा, क्योंकि आपके आज की जो worksheet है आपकी बड़ी नोन worksheet है। आप सभी जानते हैं प्रदूषण के प्रकारों को और आपको पता है कि किस तरह से आपकी आने दो चार दो तीन सालों से आपने देख रहे होंगे कि आपकी छुट्टियां होती हैं दिल्ली में। किस चीज़ की छुट्टियां होती हैं दिवाली के बाद? पोल्यूशन की छुट्टियां होती हैं। तो आपको पता है कि दिल्ली में वायु प्रदूषण कितना बढ़ गया है कि स्कूल बंद करने पड़ जाते हैं। पूरा दिन ऐसा रहता है जैसे शाम हो गई हो, वो प्रदूषण के कारण, और आपकी छुट्टियां कराई दी जाती हैं। और आपको दो साल पहले मास्क भी बटे थे स्कूल में, तो वो इसीलिए थे कि वायु प्रदूषित हो गई थी, सांस लेना बड़ा मुश्किल हो गया था, तो इसलिए स्कूलों की छुट्टी की जाती है। तो बच्चे, आपको वायु प्रदूषण को कैसे रोका जा सकता है, आप इसको लिख सकते हैं अपने शब्दों में। तो बच्चे, आज की worksheet आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।